परमाणु के विभिन्न उपकोष में इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम अगर आपको याद नहीं रहता है तो यहाँ पर मैं आपको एक तरीका बताने जा रहा हूँ। उस तरीके को समझने के बाद आपको इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम याद हो जाएगा। परमाणु में इलेक्ट्रॉन कहाँ पर होते हैं, किस कक्षा में होते हैं, कक्षा के अंदर किस उपकोष में इलेक्ट्रॉन होते हैं, उपकोष के अंदर किस कक्षक में इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक कक्षक में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये सब जानने के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को लिखा जाता है। और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम क्या है। इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D, four P, five S, four D, five P, six S, four F, five D, six P, seven S, five F, six D, seven P होता है। यह इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम है और यह उपकोष की ऊर्जा का बढ़ता क्रम भी है। वन एस से अधिक ऊर्जा टू एस की होती है, टू एस से अधिक ऊर्जा टू पी की होती है और टू पी से अधिक ऊर्जा थ्री एस की और थ्री एस से अधिक ऊर्जा थ्री पी की होती है। तो यह, यह अलग-अलग उपकोष की ऊर्जा का बढ़ता क्रम भी है और इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम भी है। क्या आप इस क्रम को याद रख सकते हो? अगर यह क्रम आपको याद नहीं होता है तो यहाँ पर मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसे आपने समझ लिया तो इलेक्ट्रॉन भरने का यह क्रम जिंदगी भर याद रहेगा। बहुत ही शानदार तरीका है। तो इस तरीके को, तरीके में आपको क्या समझना है देखते हैं। आपको एक बार एस लिखना है, एक बार एस लिखना है और उसके बाद S P, S P, S P, इस तरह से आपको छः बार लिखना है। एक बार एस लिखना है और छः बार एस पी लिखना है।
One two three four five six. एक बार एस लिखना है और छः बार एस पी लिखना है। One two three four five six, इस तरह से छः बार एस पी लिखना है। फिर इन सभी को नंबर से सजाना है। यहाँ पर वन लिखना है, यहाँ पर टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पाँच, यहाँ छः, यहाँ सात लिखना है। इसके बाद क्या करना है, चार और पाँच इनके बीच एक कम करके एक कम डी को लिखना है। यहाँ भी एक कम डी को लिखना है। फोर एस और फोर पी के बीच में आपको एक कम करके डी लिखना है। तो चार चार में एक कम करते हैं तो तीन होता है और डी लिख देते हैं। पाँच में एक कम करते हैं तो चार होता है, तो यहाँ पर हम चार डी लिख देते हैं। फाइव एस और फाइव पी के बीच में हम फोर डी लिख देते हैं। तो आपको याद रखना है कि चार और पाँच में आपको एक कम करके डी को लिखना है। सिक्स और सेवन में क्या करना है, दो कम करके एफ लिखना है और एक कम करके डी लिखना है। एक कम करके डी लिखना है। डी हमेशा एक कम करके लिखना है और एफ हमेशा दो कम करके लिखना है। सिक्स एस और सिक्स पी के बीच हम लिखते हैं।
सिक्स एस और सिक्स पी के बीच एफ को लिखते हैं तो दो कम करके, तो छः में से दो को कम करोगे तो चार आएगा, फोर एफ लिख देते हैं। और छः में से एक को कम करते हैं तो पाँच आएगा, तो डी लिख देते हैं। यहाँ भी ऐसा ही करना है, सेवन एस सेवन पी के बीच में आपको दो कम करके सात में से दो कम करते हैं तो कितना आता है, पाँच, तो पाँच एफ लिखते हैं। और सात में से इस सात में से एक कम करते हैं तो छः आता है, तो डी लिखते हैं। अब आप इस क्रम को पढ़ सकते हो, one S two S two P three S three P four S three D four P five S four D five P six S four F five D six P seven S five F six D six seven P. यह इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम है और उपकोष की ऊर्जा का बढ़ता क्रम है। अब देखते हैं कि हम फटाफट इस क्रम को कैसे लिखते हैं। मैंने आपको बताया था कि एक बार एस लिखना है और छः बार एस पी लिखना है और उन्हें नंबर से सजाना है। तो one S two S two P, one S लिखने के बाद टू एस टू पी लिखना है, उसके बाद थ्री एस थ्री पी लिखना है, उसके बाद फोर एस फोर पी लिखना है और फोर आते ही एक कम करके डी लिखना है, फाइव एस फाइव पी लिखना है, एक कम करके फोर डी लिखना है, सिक्स एस सिक्स पी लिखना है, दो कम करके फोर एफ लिखना है, एक कम करके फाइव डी लिखना है, सेवन एस सेवन पी लिखना है, दो कम करके फाइव एफ लिखना है, एक कम करके सिक्स डी लिखना है। तो इस तरह से फटाफट इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम आप लिख सकते हो। बस याद रखना, चार और पाँच में एक कम करके टी को लिखना है, छः और सात में दो कम करके एफ लिखना है और एक कम करके टी लिखना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह ट्रिक पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके मुझे बताओ और अपने दोस्तों को भी बताओ।